हेलो दोस्तों, नमस्कार, राधे राधे। आप सभी का बहुत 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 स्वागत करती हूँ Sunita SS official channel पर। तो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं ना आ गई हूँ अपने किचन पे और यहाँ पर अभी मैं लिपाई करने वाली हूँ। तो यहाँ पर का ना मैं जो है झाड़ू लगा रही थी, ये देख सकते हो आप लोग इधर। तो इसलिए जो है ना मैं इसको बांध करके रखी हुई हूँ इसको। तो देखिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर गंदे हो गए हैं, देख सकते हैं आप लोग। अभी बारिश हुई उससे इस तरीके से गंदा हो गया है। तो अब इसको लिपाई करूँगी मैं, तो आप लोग बने रहिएगा, आप लोगों को दिखाती हूँ फ्रेंड्स। देख सकते हैं इस तरीके से किचन की हालत हो गई है। तो देखिए गाइस, मैं यहाँ लिपाई करना स्टार्ट कर दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स, जो मैं आप लोगों को दिखाई थी ना, बारिश हुई थी और यहाँ पर पूरा ख़राब हो गया था, तो उसी को यहाँ पर मैं लिपाई करने में लगी हुई हूँ सफ़ेद मिट्टी से चूल्हे के पास का, क्योंकि पूरा जो है ना क्या बोलते हैं ऊपर में काला काला था, तो पानी में भींग भींग करके जो है छींटा पड़ गए थे इधर, इसीलिए इसको पुताई कर दे रही हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, और आज ना मैं पूरी ब्लॉग आप लोगों को दिखाऊंगी पुताई का, तो आप लोग ना वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा और कैसी लगती है ज़रूर बताइएगा। और हमारे यहाँ ना फ्रेंड्स, वो क्या बोलते हैं, होली की जब हम लोग तैयारी कर रहे थे उस टाइम पे हमारे घर पे जो कुर्सियाँ था वो सब भी टूट गया, उसी पे चढ़ चढ़ के लिपाई कर रहे थे ना, तो एक जगह पे मम्मी जो है ना वो गिर जा रही थी, तो वही मतलब टूट गया, तो नहीं है, इसलिए ना मैं बाल्टी को जो है यहाँ पर रख करके मैं चढ़ करके लिपाई कर रही थी, क्योंकि हम लोग गए नहीं हैं मार्केट तो लिए भी नहीं है, और हमें तो मशीन चलाने के लिए भी अब तकलीफ हो मतलब दिक्कत होगी, क्योंकि एक भी कुर्सियाँ नहीं है घर पे। हम लोग एक ही बार में चार लिए थे, लेकिन चारों ख़त्म हो चुके हैं अब टूट करके। तो हम लोग जाएंगे एक आध बार तो फिर से ले करके आऊँगी मैं, अब नहीं है घर पे। और फ्रेंड्स, आज ना मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ, मेरे जितने भी यूट्यूब फैमिली देख रहे हैं इस वीडियो को ना, उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग ना कहाँ कहाँ से हो, प्लीज़ आज ना कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा सब लोग कि आप लोग कहाँ से मेरे वीडियो को देख रहे हो, क्योंकि मुझे भी बहुत ज़्यादा जानने का शौक़ हो रहा है कि आप लोग हैं कहाँ से, जो कि हमें इतनी सपोर्ट करते हैं। तो मुझे भी जानने का जो है शौक़ हो रही है, तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा फ्रेंड्स।
तो देख सकते हैं इस तरीके से मैं जो है पुताई करते जा रही हूँ। तो एक भाई ने ना बहुत ही प्यारा सा कमेंट्स किया है और उसका नाम है संतानु गोर्स राजू। तो बोले हुए हेलो दीदी, मैं बंगाल से हूँ, तो आप जो है ना अपने चैनल पे मेरा नाम ले लीजिएगा, ऐसे बोले हुए थे। तो संतानु भाई, मैंने आपका नाम ले लिया, पता नहीं आप हमसे बड़े हो छोटे हो ये तो नहीं पता है, लेकिन हमने ले लिया। और अच्छी बात है कि आप बंगाल से हमारा वीडियो देखते हैं। मुझे जान करके बहुत बहुत खुशी मिली कि इतने दूर से आप मेरी वीडियो जो है वो देख रहे हो। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी ना ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हो हमारी वीडियो को। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ना हमारी पुताई जो है ना वो कंप्लीट होने ही वाली है, बस थोड़ा सा ही बाकी रह गया है। तो मैं ना यहाँ पर का जो है ऊपर का भी थोड़ा सा झाड़ ली थी और नीचे पे बहुत ही डस्ट गिरे हुए थे क्योंकि तूफान चले थे और बारिश आई थी, तो क्या बोलते हैं ना, ज़मीन पे भी धूल धूल हो गए थे, झाड़ू करने से धूल धूल निकलता था, तो वो भी मैं झाड़ू कर ली थी पहले ही, इसीलिए मैं मैं ना जो है कपड़े को बांध ली थी सर पे। और आप लोगों तक इसलिए शेयर नहीं की झाड़ू लगाते समय का, क्योंकि ज़्यादा ही धूल उड़ रहा था ना, और अगर उस टाइम का करती हूँ ना तो कैमरा जो है ना वो मतलब पूरा धुंधला दिखाई देने लगता है, बहुत ज़्यादा जो है डस्ट उड़ने लगता है। तो इसी कारण से मैं ना आप लोगों को उसको नहीं दिखाई और पूरा झाड़ू कर ली। उसके बाद जब पोताई करने लगी थी तब उसी टाइम का आप लोगों को शेयर जो है वो कर रही हूँ। तो इसको ना मैं सफ़ेद मिट्टी से हल्का हल्का जो है पोत दे रही हूँ, क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा गर्दे सब हो गए थे तो अच्छी नहीं लग रही थी अलमारी को। और इस जो सफ़ेद मिट्टी है ना किनारे किनारे वो सारा जो है पूरा पूरा जो है धूल की वजह से थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा था। तो फिर से मैं सफ़ेद मिट्टी को किनारे किनारे पर लेप लगा दी हूँ, तो उसको भी आप लोगों को नहीं दिखाई मैं, क्योंकि अगले ब्लॉग में तो बताई भी थी मैं कि हमारे यहाँ जो है लाइट नहीं है बारिश की वजह से। तो मैं सफ़ेद मिट्टी का जब लेप लगाई थी ना तो उस टाइम पे मोबाइल जो है चार्ज नहीं था, तो इसीलिए नहीं दिखाई थी। और एक दिन के बाद आया हमारे गांव पे लाइट। जब भी बारिश होती है हमारे गांव पे ना लाइट जो है चला ही जाता है, क्योंकि इधर जो है ना एक नदी है, तो नदी से इस पार हम लोगों का गांव है और नदी से उस पार से लाइट आया है, तो कुछ ना कुछ हो ही जाता है, क्योंकि नदी समझ सकते हैं आप लोग, नदी जो है बहुत चौड़ा रहती है, तो तार भी बहुत लंबे तक खिंचाया हुआ रहता है, तो कुछ ना कुछ हो जाता है तूफान की वजह से। तो इसी वजह से ना लाइट जो है कभी-कभी नहीं रहता, जब हवा चलती है, आंधी तूफान आता है तो कहीं ना कहीं गिर ही जाता है।
तो इसलिए आप लोगों तक शेयर नहीं की थी, जो सफ़ेद मिट्टी का लेप लगाई थी किनारे किनारे में उसको तो वो भी बहुत ही अच्छे से सूख चुका है। तो अभी मैं ना पूरे घर की जो है ना गोबर से पुताई कर दूँगी, क्योंकि घुसने निकलने में भी मतलब पूरा जो है धूल धूल लग रहा है पैर सब में भी, और साफ़ रहता है ना तो अच्छा लगता है। तो इसीलिए मैं अभी सारा घर की जो है पुताई कर दूँगी। तो बने रहिएगा वीडियोस पे। और एक दीदी की कमेंट्स आता है कोमल दीदी का, और उनके चैनल का नाम तो दूसरा है, रियल स्टिक कहानियाँ इस टाइप से नाम है, थोड़ा सा कहने में भी नहीं बनता है, लेकिन उस दीदी ने जो है हमें नाम अपना बताया है, इसलिए जानती हूँ कि उनका नाम कोमल है। इसलिए वो भी मतलब बहुत ही प्यारा सा कमेंट्स की थी कि बहन आप जो है हमें इग्नोर कर रही हैं, आप ओरिजिनल वॉइस में वीडियो नहीं बना रही हैं इस टाइप से। तो ओरिजिनल वॉइस में बनाना तो हम भी चाहते हैं, लेकिन बहुत लॉन्ग हो जाते हैं ना ओरिजिनल वॉइस में, तो कट करना भी नहीं बनता है और थोड़ी बहुत स्पीड करना भी नहीं बनता है। कोमल दीदी अगर आप इस वीडियो को देख रहे होंगे तो प्लीज़ बुरा मत मानिएगा। मैं ना आज आपका कहा हुआ के अनुसार जो है ना वही बनाने वाली थी, लेकिन शुरुआत का बनाई, उसके बाद कुछ देर में बनाई, उसके बाद में लिपाई करते करते ना मतलब थकान जैसे लगता है, तो मतलब ज़्यादा आवाज़ भी नहीं निकलता अंदर से, तो ऐसे में ना सुनाई भी नहीं देता है, हल्का हल्का सुनाई देता है कोमल दीदी। इसलिए ना मैं जो है ओरिजिनल वॉइस को हटा दी आधा को, और आधा बाकी है। तो आज मैं ऐसे ही बनाई हूँ। और मैं सोची थी आज की कोमल दीदी की जो है ख्वाहिशें पूरी करूँगी, क्योंकि तबीयत जो है ख़राब नहीं था, उससे पहले भी बोली थी कि हमें ओरिजिनल वॉइस में वीडियो चाहिए, लेकिन उस टाइम पे तबीयत ख़राब हुआ तो कोमल दीदी बोले थे पहले ठीक हो लो उसके बाद में बनाना, तो अब ठीक हो गई, लेकिन ओरिजिनल वॉइस में ही वही लिपाई करते समय थोड़ी सी सांस जो है बोलने के लिए अटक जाता है और ज़ोर से आवाज़ नहीं निकलता, क्योंकि एक हाथ से काम होते रहता है ना, तो थोड़ा सा थकावट जैसा महसूस होता है, तो बोलने में थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो इसीलिए जो है मैं ना बनाई थी उसको भी म्यूट कर दी। तो आज ना मैं कुछ अलग तरीके से जो है घर की लिपाई कर रही हूँ, तो पूरी वीडियो देखिएगा और कैसा लगता है ज़रूर बताइएगा। मुझे तो बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आए, क्योंकि मैं ना बहुत दिन के बाद जो है ऐसी लिपाई करी थी अपने घर को। पहले तो करके आप लोगों को दिखाई थी, कोमल दीदी को पता होगा और और भी हैं बहुत सारे लोग जो कि सुबह श्री इस टाइप से नाम है शुरुआत में, लेकिन पूरा नाम मेरे को पता नहीं है क्योंकि लंबा लंबा नाम होता है ना, लॉन्ग लॉन्ग, तो मुझे भी थोड़ा सा अटपटान जैसे लगता है तो याद नहीं रख पाती हूँ। और जिनका सरल नाम होता है उनको तो तुरंत से याद रहता है। तो वो लोग पहले से देख रहे हैं हमारी वीडियो को तो उनको पता होगा कि मैंने एक और भी बनाया था इस टाइप से लिपाई की थी। तो आज मैं फिर से कर दी हूँ और बहुत दिन हो गए ऐसे लिपाई किए हुए, तो आज मुझे और मन किया तो मैं फिर से बना करके देख रही हूँ, तो कैसी लगती है बताइएगा। और इस टाइम पे ना हमारी छोटी जो है ना वो घर पे थी तो बहुत ज़्यादा हल्ला भी कर रही थी, तो आप लोगों को वो भी सुनाई दे रहा होगा क्योंकि किसी किसी को हमारे घर के अगल बगल में चिड़िया सब रहती है और मुर्गियाँ, तो उनका आवाज़ उनको अच्छा लगता है, इसलिए आज की वीडियो ना मैं म्यूट नहीं की हूँ। बस हमारी छोटी केवल हल्ला कर रही थी, बाकी तो कुछ हल्ला नहीं हो रहा था, इसीलिए आज की जितने भी मतलब आवाज़ें हैं सारा आवाज़ है, तो थोड़ी सी आप लोग डिस्टर्ब भी हो सकते हो आवाज़ सुन करके। और किसी किसी को बहुत ज़्यादा पसंद भी है चिड़िया सबकी। और हमारे यहाँ ना खास करके गौरैया की आवाज़ जो है बहुत बहुत ज़्यादा आती है। अगर आप लोग सुनना चाहोगे तो मैं सुना भी दूँगी, क्योंकि सुबह में ना हम लोग उसी की आवाज़ से उठा करते हैं, गौरैया की आवाज़ से। वो एक पेड़ पे रहा करती है यहाँ हमारे घर के पीछे, और सुबह होते ही ना बहुत ज़्यादा जो है हल्ला करती है, इतना ज़्यादा ना कि पूछिए मत। हम लोग उसी की आवाज़ से हर रोज़ उठा करते हैं। तो किसको किसको पसंद है चिड़िया की आवाज़ आप लोग बताइएगा, तो मैं ज़रूर आप लोगों के लिए जो है वीडियोस लेकर के आऊँगी चिड़िया का आवाज़, और वीडियो जो है अपना रहेगा, लेकिन चिड़िया का आवाज़ भी मैं सुना दूँगी, क्योंकि वीडियो सब में भी ना बहुत प्यारा लगता है उसका आवाज़। और हमारे घर पे तो ना घुस ही जाते हैं, हर टाइम पे रहता ही है चिड़िया गौरैया, बाकी कुछ नहीं, सिर्फ गौरैया रहता है, क्योंकि खाने पीने के लिए अभी नहीं मिलता है ना, इसलिए वो घर पे भी घुस जाती है। तो देखिए हमारी लिपाई जो है बहुत ज़्यादा हो जा रही है आप लोगों से बातें करते करते। और हमारा वीडियो शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, बिल्कुल भी मतलब नहीं चल रही है, समझ नहीं आता कभी कभी तो मैं कैसे बना देती हूँ वीडियोस। जो घर पे करती हूँ ना उसी को शेयर तो करती हूँ, बट पता नहीं क्यों कभी कभी चलता ही नहीं है।
और इस टाइम पे ना बहुत ज़्यादा धूप थे क्योंकि घर का जो है सारा काम कर ली थी और खाना वगैरह भी खा लिए थे हम लोग। और मैं ना नहा करके भी आ गई थी क्योंकि हमारे घर पे लाइट ही नहीं था तो मैं नहाने के लिए चली गई थी और किनारे किनारे का तो मैं करिए दी थी वो सफ़ेद mitti से। लेकिन मैं सोची अगर नहाते आते तक लाइट आ जाएगा तब तो ठीक है, लेकिन जो है नहाने जब जा रही थी उसी टाइम पे आ गया था लाइट। तो मोबाइल को फिर चार्ज पे लटका करके और मैं चली गई नहाने। नहा करके आई तो फिर चार्ज हो गए थे फ़ोन, तो फिर मैं बनाना जो है स्टार्ट की। नहीं तो अगर नहीं आया होता ना तो आप लोगों को ब्लॉग भी नहीं मिलता अगले दिन से। तो फिर आ गया तो मैं इसको बनाई। इसीलिए मैं जो है ना सर पे बांध रखी थी क्योंकि नहा करके आई थी और बाल जो है ना वो कच्चा था, उसको मैं बनाई भी नहीं थी, तो फिर से मतलब धूल धूल हो जाते, इसलिए मैं बांध रखी थी। और हमारे यहाँ ना लाइट की तो कोई भरोसा ही नहीं रहती है, तुरंत कट जाता है, तुरंत आ जाता है। तो यहाँ पर भी लिपाई करते ही थी और जो है कट गया था लाइट। तो देखिए इस टाइम पे कट ही गया, झाड़ू लगाते ही कट गया। तो मैं वैसे ही करने लगी थी लिपाई, क्योंकि थोड़ा सा दरवाज़ा साइड से रोशनी घुस रही थी तो दिखाई दे रहा था, इसलिए मैं सोची क्यों ना बना ही दूँ दूँ क्योंकि बहुत से फ्रेंड्स बोलते हैं, एक सस्सी दसाई करके आते हैं तो वो भी बोलते हैं कि मतलब पूरा देखा, पूरा मतलब दिखाया करो बेटा, आधा नहीं, अच्छा नहीं लगता है ऐसे। तो इसीलिए मैं सोची दिख, जब दिखाई दे रही है तो मैं मतलब लिपाई करूं, नहीं तो नहीं दिखाई देता तो फिर नहीं बनाती मैं। लाइट तो था ही नहीं, चला गया था क्योंकि बना रहे थे ना लाइट को, तो कट भी गया था होगा, कहीं कुछ हुआ था तो बना रहे थे, इसलिए बार बार जो है आ रहा था और कट रहा था। तो उस टाइम पे किचन साइड का निकाल ली थी मैं लिपाई करके, और इस टाइम इधर तो थोड़ा सा उजाला है। और बाहर का जो है ना मेरा पूरा बरंदा पूरा जो है बारिश से पूरा ख़राब हो चुका है, तो सबको भी करूँगी, लेकिन थोड़ी सी क्या बोलते हैं मेरा बरंदा जो है ना पूरा का पूरा फोफड़िया गया है, मतलब पोपड़ा हो गया है, मतलब उचड़ रहा है, जिसको हम लोग देहाती भाषा में बोलते हैं फोफड़िया आ गया है, उचड़ने लगा है। जो छबाई की हूँ ना वो मतलब उखड़ने लगा है, तो उसको मैं फिर से रिपेयरिंग करूँगी मैं, तब जा कर के लिपाई करूँगी।
और एक फ्रेंड्स का फिर से कमेंट्स आया था हमें कि लाल मिट्टी से लिपाई कीजिए, तो उनका नाम तो मुझे याद नहीं है, मैंने कमेंट्स पढ़ी थी लेकिन भूल गई। तो लाल मिट्टी तो मम्मी के घर पे मिलता था और हमारे यहाँ तो मिलता ही नहीं है, तो उस मिट्टी से तो लिपाई करके नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि मेरे गांव पे नहीं मिलता है लाल मिट्टी। मम्मी के गांव पे थी तब तक थी, तब तक दिखाई मैं लाल मिट्टी का लिपाई। बहुत ज़्यादा लेट हो जाते हैं फ्रेंड्स पूरे मतलब पूरा लुक दिखाने के लिए। और ना बहुत से हमें काम होती है घर पे, तो हम ना जब फुल लिपाई दिखा देते हैं ना पूरे फर्श की, तो कुछ भी आप लोगों तक शेयर नहीं कर पाते हैं दूसरा वीडियो, सिर्फ यही केवल आ जाता है। इसीलिए कभी-कभी हम ना आधा दिखा देते हैं, तो आप लोग जो है पसंद नहीं करते हो, आधा में बोलते हो पूरा दिखाया करो, क्योंकि घर पे ना साफ सफाई के अलावा बहुत सारे काम होते हैं। mitti ka ghar ना इसीलिए हमें पसंद नहीं आती। जब भी बारिश होती है ना बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। सिर्फ बारिश मतलब क्या बोलते हैं बरसात के दिनों पे अच्छा नहीं लगता, जब बारिश होती तब, बाकी टाइम पे तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है और mitti ka ghar बहुत ज़्यादा पसंद है हमें। तो मैं ना किचन साइड से लिपाई करके पूरा मतलब यहाँ दरवाजे तक आ गई, उसके बाद इधर से उधर लिपाई करने लगी थी। तो उधर ना क्या बोलते हैं छोटी और उसके पापा जी सो रहे थे इस टाइम पे, धूप था तो वो काम करके आ गए थे और खाट था तो उधर का मैं छोड़ दी हूँ, बस आधा लिपाई की हूँ क्योंकि वो लोग सो रहे थे, तो बाद में उसको लिपाई कर दूँगी मैं। और यहाँ पर सब मशीन रखी हुई तो उसको भी हटा करके मैं लिपाई की, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ क्योंकि बहुत बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाते हैं तो हमें भी थोड़ी सी डालने में दिक्कत हो जाती है वीडियो को। और कोई कोई फ्रेंड्स तो पूरी वॉच भी नहीं करते हैं, लॉन्ग हो जाता है इसलिए। और हम लोग मेहनत बहुत ज़्यादा किए रहते हैं बनाने के लिए, और वीडियोस जब नहीं चलती है तो अच्छा नहीं लगता है हमें, मतलब बनाने का मन ही नहीं करता जब नहीं चलता है। और बन चलता है ना उस टाइम पे बहुत ज़्यादा बनाने का मन करता है।
तो देखिए दरवाजे तक मैं आ ही चुकी हूँ लिपाई करके, उधर से पूरा और इधर का भी, बस इतना ही बाकी रह गए हैं। तो मैं ना कैमरा को थोड़ा सा मतलब इधर से उधर कर कर के लिपाई करती हूँ। जैसे कि आप लोग देखिए अभी मैं लिपाई छोड़ करके आ गई थी और कैमरे को थोड़ा सा मतलब इस साइड पे करके गई। तो इसी तरीके से मैं सारा को करती हूँ, मतलब आधा लिपाई करती हूँ फिर से आ करके कैमरे को सीधा करती हूँ। तो आप लोगों को लग जाता है कि कट की है, तो कट नहीं की रहती हूँ, बट वैसे ही मैं कर देती हूँ। जहाँ से दिखाई देता है अच्छा वहाँ ले करके रख देती हूँ, फिर से लिपाई करती हूँ, फिर से आधे दूर से फिर से उसको खिसका देती हूँ। ऐसे ही कर कर के मैं पुताई करती हूँ। और कोई रहता है उस टाइम पे तो पकड़वाती हूँ, और कभी कोई नहीं रहता तो किसको पकड़वाइएगा, इसलिए खुद से करती हूँ मैं। होली के बाद जो है ना नहीं लिपाई हुआ था, अभी हो रही है। तो आप सभी को मेरी वीडियो आज की कैसी लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगेगा तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और फिर से वही बातें बोलूँगी फ्रेंड्स जो मैं शुरुआत में आप लोगों से बोली थी कि आप लोग कहाँ कहाँ से हमारी वीडियोस देख रहे हैं, तो आप लोग ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा कि आप लोग कहाँ से हैं। मेरी भी आप लोग हर रोज़ तो कमेंट्स करते हो वीडियोस के बारे में, तो आज मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोग हैं कहाँ से। मुझे अच्छा लगेगा, खुशी मिलेगी कि आप लोग कितने दूर दूर तक देखते हैं हमारी वीडियो को। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लिपाई करने के बाद जो है हमारी घर की फुल लुक कैसी लग रही है। अभी तक तो सूखा भी नहीं है। तो इसी वीडियो के साथ जो है मैं वीडियो भी समाप्त करने वाली हूँ। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स सभी को।